गुड मॉर्निंग सेमन्थ क्लास मैंसेल्फ रूची गुत्ता फ्रॉम हैपी केम्रे स्कूल एक्ससाइज 1.2 स्टार्ट कर रहें आज हम फर्स्ट कोशन है आपका 40 डिवाइड बाइड बाइड जीरो ठीक है अब एक बात किता हूँ आपको डिवाइड करना है जीरो से सीरो का टेबल कभी होता है तो यहाँ पे क्या लिखोगे not defined the group of integers whose product is minus 42 आपके पास तीन ओप्शन दे रखे हैं उसमें देखो किसको multiply करके आपका answer आ रहा है minus 42 minus 42 answer आपका किसमें आता है इसमें आ रहा है answer देखो b वाले में minus 42 तो answer क्या हो जाएगा b पार दोनों को multiply करेंगे minus 42 ए वाले में भी आ रहा है देखो minus 42 इसमें भी आ रहा है तो इसका answer हो जाएगा all of these यह आपका all of these है और यह आपका not defined है क्योंकि जब आप divide करते हो तो आप table बोलते हो और 0 का table तो आप नहीं लण करते है ना तो इसलिए not defined ठीके जब भी 0 से divide आती है तो answer हमेशा होते है आपका not defined second question है second question में आपको multiply करनी है देखो 2 को minus 3 से multiply करना है multiply और divide के rule अलग होते है और plus और minus के rule अलग होते है इन दोनों को multiply करोगे अगर दोनों में से एक में minus है तो multiply करके भी minus आएगा multiply करोगे 4, 5, 20 minus आएगा अगर दोनों में minus है तो minus minus आपका कट जाता है 6 बनजा 6 दोनों ही negative integer है दो negative integer को जब हम multiply करते हैं तो minus से minus कट जाएगा 4, 5, 20 अगर एक negative है तो negative का sign आएगा अगर दोनों negative है तो minus minus कट जाएगा तो positive answer आएगा ठीक है ऐसी आपका next question है question number 4 का 6 पार्ट करवारियों मैं आपको आपको इस सारे पार्ट करने है find the product of आपको multiply करना है minus 2, minus 5, 5, 2, minus 8 अब इन सब के बीच में आपको multiply का sign लगाना है पहले तो ठीक है product का मतलब क्या होता है multiply minus 2, multiply minus 5, multiply 5, multiply 2, multiply minus 8 जब आपको negative integer आजाता है तो आप bracket यूज कर लो क्योंकि 2 sign ही कठे हो जाते है इसलिए bracket यूज कर ले अब इन सब को multiply करेंगे यह minus से यह वाला minus कर जाएगा लेकिन यह वाला minus answer में आएगा 2 5s are 10, 10 5s are 50, 52s are 100, 100 को 8 से multiply करेंगे 800 और minus 800 ऐसी minus 14 multiply minus 2 multiply minus 1 multiply minus 1 इस minus से यह minus कटिया, इस minus से यह वाला minus कटिया 14 2s are 28, 28 बंज़ 28, 28 बंज़ 28 is your answer 3 multiply minus 1 multiply 333 multiply minus 10 इस वाले माइनस से यह बला माइनस कर जाएगा 3 बंज़ा 3 3 को इससे मल्टिप्लाई करेंगे 999 उसको 10 से मल्टिप्लाई करेंगे 9990 जब को मल्टिप्लाई करेंगे माइनस से माइनस कर दिया पहले हमने इन दोनों को मल्टिप्लाई कर लिया 5 और 20 और इन दोनों को multiply कर लिया 10 वंज़र 10 और minus 10 अब इन दोनों को multiply कर लेंगे क्या आजाएगा minus 200 देखो 0 से कभी भी multiply नहीं करना पड़ता 2 वंज़र 2 1 2 2 0 count करके लगा दो minus 200 इन सब को multiply करना है पहले हमने इन दोनों को multiply किया minus से minus कट लिया 2 3's are 6 फिर इन तिनों को कर लिया, यह माइनस एवला माइनस कर लिया, टू टैंज आ ट्वंटी, ट्वंटी, बनज आ ट्वंटी, इन दोनों को ट्वंटी करेंगे, 120 is your answer, ठीके? कौश्य नबर फाइब का पार्ट है ये, 3 की पावर 2 है, 3 की पावर 2, 3 multiply 3 अब इसका मतलब यह नहीं होता कि 3 to the 6 No 3 multiply 3 3 to the 9 इन दोनों को multiply करोगे तो क्या जाएगा minus 10 अब इन दोनों को multiply करेंगे तो क्या जाएगा minus 90 देखो 3 की power 2 को करेंगे 3 multiply 3 9 इसको 3 to the 6 करोगे तो कोशिन कर ला तो जाएगा ठीके फिर यह minus 5 multiply 2 multiply minus 3 multiply minus 2 multiply minus 7 इन सबको multiply करोगे minus से यह बला minus कर जाएगा इस वाले minus से यह बला minus कर जाएगा ठीके देखो 5 to the 10 3 to the 6 यह 7 का 7 इन दोनों को multiply किया तो minus आया सिरफ हमने इन दोनों को minus को कट किया है ठीके अब यह बले दोनों minus भी कर जाएगे अब इन तिनों को multiply करोगे 10, 6 is 60 60 को 7 से multiply करोगे 4, 20 50 थाएगे झाले में दोने धन में झाले में झाली में जोन ses टीके झाले में दृदी आ उँए